Hello friends, I am back with another video. आप में से कुछ का कहना था कि मैं थर्ड यूनिट पर भी वीडियो बनाऊं, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूं teacher and teaching third unit का पार्ट वन। फ्रेंड्स, इससे पहले मैं आपको Unit 1 और Unit 4 कंप्लीट करवा चुकी हूं, तो आपने अगर अभी तक वो ना देखी हो तो ज़रूर देखें और फ्रेंड्स या क्लास क्लासमेट्स के साथ शेयर भी करें, क्योंकि दोस्तों ज्ञान ही एक ऐसी चीज़ है जिसे जितना बांटेंगे और बढ़ेगा और दुआएं भी मिलेंगी। तो प्लीज़ शेयर करें अगर आपने अभी तक शेयर ना की हो या ना देखी हो। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें कि टीचर क्या होता है, टीचर का काम क्या होता है। तो टीचर क्या है, सोसाइटी की बैकबोन है। Education without teacher is like a body without soul, skeleton without flesh and blood, a shadow without substance. मतलब कि पॉसिबल ही नहीं है। एक टीचर इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एजुकेशन सिस्टम में कि टीचर के बिना एजुकेशन पॉसिबल ही नहीं है। टीचर क्या है, एक सेंट्रल एक्टर है एजुकेशन सिस्टम का, एक हेल्दी रिलेशन प्रोवाइड करवाता है प्यूपिल एंड सोसाइटीज के बीच में, क्योंकि टीचर ही है जो बच्चे को सिखाएगा कि कैसे सोसाइटी में बिहेव करना है, उसे क्या करना चाहिए या क्या उसके लिए अच्छा है। तो टीचर क्या है कि बच्चा जो होता है वो कोरा कागज होता है, टीचर उसके ऊपर लिखता है कि उसे क्या बनना चाहिए और बच्चा उसी हिसाब से सीखता है। जैसे कि रविंद्रनाथ टैगोर जी टीचर के बारे में कहते हैं, a teacher can never truly teach unless he is still learning himself. A lamp can never light another lamp unless it continue to burn its own flame. कि मतलब एक टीचर तब तक कुछ नहीं सिखा सकता जब तक उसके अंदर खुद इच्छा नहीं है, जब तक वो खुद नहीं सीख रहा हो। कि लैंप क्या है, जब तक खुद नहीं जला होता वो दूसरे लैंप को नहीं जला सकता। तो एक टीचर के क्या है, अंदर इच्छा होनी चाहिए कि वो औरों को सिखा सके और निरंतर जीवन भर खुद भी सीखता रहे। विलियम आर्थर टीचर के बारे में क्या कहते हैं, द मीडियोकर टीचर टेल्स। एक मीडियोकर टीचर क्या है, बताएगा। गुड टीचर एक्सप्लेन्स, एक अच्छा टीचर एक्सप्लेन करेगा। द सुपीरियर टीचर डेमोन्स्ट्रेट, जो उससे भी अच्छा टीचर है वो डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाएगा कि चीज ऐसे होती है। लेकिन जो एक ग्रेट टीचर है वो बच्चे को इंस्पायर करेगा लर्निंग के लिए, और अगर एक बार आपने बच्चे को इंस्पायर कर दिया लर्निंग के लिए, उसके अंदर सीखने की इच्छा जगा दी, तो फिर उस बच्चे को सक्सेस पाने से कोई नहीं रोक सकता। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी क्या कहती है टीचर के बारे में कि एक अच्छा टीचर एक अच्छा स्कूल बनाता है, और एक अच्छा स्कूल एक अच्छा स्टूडेंट बनाता है, और एक, एक अच्छा स्टूडेंट आगे जाके क्या है, एक अच्छा सिटीजन बनता है, और जब सिटीजन अच्छे होंगे तो देश तो अपने आप अच्छा ही बनेगा। तो टोटल मिला के क्या है, टीचर की अहमियत बताते हैं कि सोसाइटी में एक टीचर जो है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब हम बात करेंगे क्वालिटीज ऑफ गुड टीचर की, कि एक अच्छे टीचर में क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। अकाउंटेबल होना चाहिए, मतलब डबल स्टैंडर्ड नहीं होना चाहिए उसमें, कि अगर वो काम किसी बच्चे को करने से रोकता है तो ऐसा नहीं है कि वो खुद ही करे। जैसे मान लीजिए अगर बच्चे को च्युइंगम चबाने से रोकते हैं, ऐसा नहीं है कि वो खुद चबा सकते हैं, फिर ऐसा नहीं होना चाहिए। केयरिंग होना चाहिए, कोऑपरेटिव होना चाहिए, डेडिकेटेड होना चाहिए, एम्पैथेटिक होना चाहिए, सहानुभूति होनी चाहिए और बच्चे के प्रति उनके मन में।
पेशेंट होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि कोई काम नहीं हो रहा तो गिव अप कर दे, नेवर गिव अप एटीट्यूड होना चाहिए। विलिंगनेस होनी चाहिए, इच्छा होनी चाहिए बच्चों को सिखाने की, रिस्क टेकर होना चाहिए कि अगर कुछ काम नहीं हो पा रहा है किसी तरीके से तो रिस्क ले, मतलब कि मेथड चेंज कर दे, उसमें थोड़ा रिस्क तो होता है लेकिन क्या है कि वो टीचर को लेना पड़ता है। पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, आशावादी होना चाहिए, अडेप्टेबल होना चाहिए कि अगर उन्हें लगता है कि कहीं पे चेंज की ज़रूरत है तो वो चेंज करे। कंपैशनेट होना चाहिए, एक दयालुता होनी चाहिए, बच्चों के प्रति प्यार होना चाहिए दिल में, क्रिएटिव होना चाहिए, डिटर्मिन्ड होना चाहिए अपने काम के प्रति, ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए, डाइवर्जेंट थिंकर होना चाहिए। जैसे कि डाइवर्जेंट थिंकर मैंने आपको बताया था क्या होता है कि जो एक ही प्रॉब्लम के बहुत सारे सोल्यूशन सोच सके, क्योंकि क्लास में क्या है कि बहुत अलग-अलग तरह के बच्चे बैठे हुए हैं तो उन्हें उन सबको रख के दिमाग में रख के कुछ सोल्यूशन सोचना होता है। कॉन्फिडेंस होना चाहिए एक अच्छे टीचर में, डेडिकेशन टू एक्सीलेंस। ऐसा नहीं है कि कुछ सीख लिया तो रुक गए, जो बंदा कुछ सीखने के बाद रुक जाता है वो फिर वो आगे नहीं सीख पाता है, वो एक्सीलेंस तक नहीं पहुंच पाता है। हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहने की इच्छा होनी चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए। अब हम बात करेंगे जो हमारा मेन टॉपिक है, role of teacher in changing scenario. तो देखिए, अगर 16 मार्क्स में क्वेश्चन आता है तो हम डायरेक्ट यहाँ से शुरू नहीं कर सकते, हमें पहले थोड़ा सा टीचर के बारे में बताना होगा, थोड़ा सा उनकी qualities के बारे में बताना होगा, अगर हमें एक अच्छा आंसर फ्रेम करना है तो। तो चलिए बात करते हैं role of teacher in changing scenario. क्या रोल है टीचर का? जैसे देखिए, एजुकेशन सिस्टम क्या है, धीरे धीरे बदल रहा है, तो उसके साथ साथ टीचर का रोल भी बदल रहा है। पहले क्या होता था, मोस्टली एग्जाम्स क्या थे, पेन पेपर बेस्ड थे कि मोटिव क्या होता था, सिर्फ बच्चे को अच्छे मार्क्स दिलाना। लेकिन अब क्या मोटिव है कि बच्चे को ऐसी नॉलेज देना जिसका वो आगे जाके यूज कर सके। पहले और क्या चीज़ होती थी कि पेरेंट्स उतना इन्वॉल्व नहीं होते थे लर्निंग प्रोसेस में। पेरेंट्स का क्या मानना था कि हाँ स्कूल गए हैं तो वहाँ पे टीचर कुछ ना कुछ पढ़ा ही देगा, कुछ ना कुछ करवा ही देगा, तो क्या पूरी तरह से बच्चों को क्या है टीचर पे डिपेंड कर देते थे। लेकिन अब पेरेंट्स क्या है एक्टिव रोल प्ले करते हैं, प्रॉपर पीटीए मीट्स होती हैं, पेरेंट्स वहाँ जाते हैं, डिस्कशन करते हैं कि क्या होना चाहिए और अच्छा बच्चों के लिए, जिससे बच्चे अच्छा सीख सके, अपने बच्चे के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं कि हमारा बच्चा कैसा है पढ़ने में। तो क्या है पेरेंट्स की भी इन्वॉल्वमेंट हो गई है अब। पहले क्या था, major source of knowledge teacher ही था, जो टीचर बच्चों को बता देते थे टीचर वही मान लेते थे। जैसे मान लीजिए कि अगर घर पे पेरेंट्स कुछ और भी बोलेंगे तो बच्चे नहीं मानते थे कि वो सिर्फ अपने टीचर की बात ही मानते थे। लेकिन अब क्या है, अब ऐसा नहीं है। अब बच्चे क्या है, टीचर से इंफॉर्मेशन लेते हैं लेकिन उसे आगे खुद यूज करना कैसे, किसी प्रॉब्लम को टैकल करना, ये सारी चीज़ें खुद सीखते हैं। क्योंकि आज हमारे पास क्या है, इंटरनेट है, गूगल है, विकीपीडिया, ये सारी चीज़ें, मतलब यहाँ से वो इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करते हैं। वो सिर्फ टीचर की बातों पर विश्वास नहीं करते बल्कि खुद भी चेक करते हैं। पहले वाली एजुकेशन क्या थी, इस तरीके से बुकिश थी नेचर में, लेकिन अब क्या है, उसमें एक टेक्नोलॉजी का तड़का लग चुका है। जैसे जैसे नीड्स एंड क्राइटेरियाज चेंज होते जा रहे हैं, वैसे वैसे एक टीचर का रोल भी चेंज होता जा रहा है सोसाइटी में। तो पहले हम बात करेंगे transmitter of knowledge. Transmitter of knowledge कैसे है टीचर? एक टीचर क्या करता है, नॉलेज को ट्रांसमिट करता है, मतलब नॉलेज को बच्चों तक देता है। वो एक प्रॉपर करिकुलम फॉलो करते हैं, तो उस हिसाब से देखते हैं कि बच्चों को किस तरीके से मैं कॉन्सेप्ट्स वगैरह किस तरीके से अच्छे से समझा सकता हूँ। टीचर क्या है कि बहुत सारे तरीके लेते हैं, जैसे लेक्चर्स ले सकते हैं, ग्रुप एक्टिविटीज़ करवाते हैं और लर्निंग एक्टिविटीज़ करवा के, मतलब मेन मोटिव क्या है, नॉलेज को ट्रांसमिट करना, ताकि जो भी उनके पास ज्ञान है, एक टीचर की हमेशा कोशिश होती है कि जितना मैं जानता हूँ वो सारा मैं उन बच्चों को दे दूँ जो मुझसे सीख रहे हैं, ताकि वो मुझसे बेहतर बन सकें। कहा जाता है ना कि एक टीचर ही होता है, एक टीचर और हमारे पेरेंट्स ही होते हैं जो हमें हमेशा उनसे ऊपर देखना चाहते हैं। तो वही बात आ जाती है कि टीचर के मन में होता है जितनी भी नॉलेज है वो सारी ट्रांसमिट कर दे, ताकि बच्चा क्या है, बेटर एकेडमिक अचीवमेंट्स हो उसकी, फ्यूचर में कुछ अच्छा कर पाए। फिर हम बात करते हैं teacher as a role model. Teacher role model कैसे है? अब देखिए, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि रोल मॉडल क्या होता है। रोल मॉडल वो पर्सन होता है जो हमारे सामने अच्छे एग्जाम्पल्स रखे, उनके वर्ड्स जो वो बोलते हैं उनसे हम इम्प्रेस हो जाएं। जब हम किसी से इम्प्रेस होते हैं तो हम कहते हैं ना कि हम इसके जैसे बनेंगे, तो वही बात होती है। जब हम सोच लेते हैं मन में कि हम किसी की तरह बनेंगे तो वो इंसान क्या है, हमारे लिए रोल मॉडल है। तो बच्चे क्या होते हैं कि स्कूल में बहुत ज़्यादा टाइम बिताते हैं, वो सुबह स्कूल में आ जाते हैं और फिर दोपहर को जाते हैं ना, दोपहर के बाद ही जाते हैं। तो वही चीज़ है कि इतना ज़्यादा टाइम बिता रहे हैं तो वो ज़्यादातर क्या है, टीचर की नज़रों के सामने रह रहे हैं, टीचर को देख रहे हैं, टीचर को फॉलो कर रहे हैं। और टीचर क्या है कि सोसाइटी में टीचर की बहुत रिस्पेक्ट होती है, तो बच्चे क्या करते हैं कि टीचर को फॉलो करने की कोशिश करते हैं कि जैसा टीचर बिहेव करता है वैसा ही बच्चे बिहेव करने की कोशिश करते हैं। जो टीचर की पर्सनैलिटी है वो स्टूडेंट्स के माइंड पे एक रिफ्लेक्शन है। जैसे आपने देखा होगा अगर टीचर जो है बहुत शांत स्वभाव का है तो बच्चे भी वैसे ही बनने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि मुझे टीचर से सीखना है, वो एक रोल मॉडल की तरह है उनके लिए। तो इसीलिए एक अच्छे टीचर को चाहिए कि वो हमेशा अच्छे काम करे, अच्छे तरीके से बात करे, क्योंकि बच्चे उन्हें देख के सीख रहे हैं। इसीलिए क्या होता है कि हम चाहे कितनी भी हम अचीवमेंट कर लें, कितने भी बड़े ऑफिसर बन जाए या कुछ बन जाए, जब भी हम कभी अपने टीचर को देखते हैं तो हमारा सिर अपने आप झुकता है, हम अपने आप उनको विश करने जाते हैं या उनको नमस्ते बोलते हैं। तो ये क्या है, क्योंकि हम टीचर को क्या मानते हैं, रोल मॉडल मानते हैं, हम उनसे सीखना चाहते हैं, हम उनके जैसे बनना चाहते हैं। तो एक अच्छे टीचर के एक रोल मॉडल बनने के लिए क्या है, seven characters. Positive choice making, teacher को क्या है, हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। थिंक आउट लाउडली, हर चीज़ के प्रॉज एंड कॉन्स देखना चाहिए, ऐसा नहीं कि कोई भी डिसीजन ले जा रहे हैं, उस हर चीज़ के फायदे और नुकसान देखने चाहिए। अपोलोजाइज एंड एडमिट मिस्टेक, एक अच्छा टीचर जो होता है, जो रोल मॉडल बनने लायक होता है, वो अपनी गलती मानता है, अपोलोजाइज करता है अगर उनसे कहीं गलती होती है। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ कॉम्पिटिशन्स होते हैं तो अगर कोई टीम हार जाती है तो कुछ टीचर्स क्या करते हैं, बच्चों पे ब्लेम डाल देते हैं कि हमने तो करवाया था अच्छे से और बच्चों ने नहीं किया। लेकिन जो एक अच्छा टीचर होगा वो क्या करेगा, वो अपनी गलती भी मानेगा कि शायद हो सकता है मुझसे अच्छे से तैयारी ना करवाई गई हो। फिर अगली बात क्या आती है, फॉलो थ्रू। अब वो पूरी हर चीज़ को फॉलो करते हैं कि अगर उन्हें कहीं मिस्टेक लगती है तो उसे चेंज करने की कोशिश करते हैं। शोज रिस्पेक्ट, हर किसी के प्रति रिस्पेक्ट शो करते हैं। वेल राउंडेड होते हैं, हर फील्ड में उनका इंटरेस्ट होता है, कॉन्फिडेंस होता है उनमें।
ऑनेस्टी होती है, ट्रस्ट होता है, फेयरनेस होती है, रिस्पेक्ट होती है दूसरों के प्रति, रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हैं। एक अच्छा टीचर क्या होता है कि बच्चों को गाइड करता है कि उन्हें अपने रिलेशनशिप अपने पीयर के साथ या ग्रुप ग्रुप में या सीनियर्स से कैसे बना के रखने हैं, कैसे मतलब सोसाइटी में खुद को सेटल करना है, वो सिखाता है एज अ रोल मॉडल एक अच्छा टीचर। और क्या होता है कि जब भी टीचर के अच्छा हार्ड वर्क करता है, अच्छा काम करता है, तो बच्चे भी क्या है, उनकी भी इच्छा होती है कि वो भी अच्छा काम करे, वो भी अच्छे से काम मतलब सीखें किसी चीज़ को। जैसे कि अगर मान लीजिए कि अगर टीचर ही क्लास में ध्यान नहीं दे रहा है कि अगर पढ़ना है पढ़ो, तो बच्चे भी नहीं करेंगे। लेकिन अगर बच्चों को लगता है कि टीचर हम पे इतनी मेहनत कर रहा है, तो उन्हें भी लगता है कि हम कुछ ना कुछ रिजल्ट दें। तो इस तरीके से क्या है कि बच्चे की जो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं वो टीचर पे डिपेंड होती हैं कि टीचर कैसा एक मॉडल उनके सामने पेश कर रहा है अपनी पर्सनैलिटी का। अब हम बात करते हैं टीचर एज अ facilitator की। Facilitator क्या होता है? जो हमें फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाए। तो टीचर एक facilitator की तरह कैसे काम करता है कि टीचर क्या है, हमेशा बच्चों को मोटिवेट करता है, हमेशा बच्चे को इनकरेज करता है ताकि वो किसी चीज़ में पार्टिसिपेट करे या एक्टिव पार्टिसिपेशन शो करे। टीचर और क्या करते हैं, लेबोरेटरी वर्क करवाते हैं, फील्ड ट्रिप्स, डिस्कशन, सेमिनार्स, ताकि बच्चों में क्या है एक अच्छी इंट्रैक्शन बन पाए। जब हमें एक अच्छी इंट्रैक्शन होगी तो हम क्या दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू को सुनेंगे और अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे, तो हमें पता चलेगा कि हमारा लेवल कितना है और हमें कितना कुछ सीखना है। हमें दूसरों से जब हम एक अच्छी पॉजिटिव टॉक होती है तो दूसरों से सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो ये टीचर का मोटिव होता है कि एक अच्छी कम्युनिकेशन बिठाई जाए। क्लासरूम में कंट्रोल मेंटेन करना ताकि पॉजिटिव इन्वायरमेंट हो। ऐसा नहीं है कि अगर बच्चे लड़ रहे हैं तो टीचर को कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट बनाना टीचर की जिम्मेदारी है। बच्चों के पोटेंशियल को ढंग से यूज़ करना कि अगर किसी बच्चे में कोई टैलेंट है तो उसे सामने लाएं और उसे सिखाएं कि हाँ तुम और आगे जा सकते हो। बच्चों को डाइवर्सिटी दिखाना कि रिसोर्स, टेक्नोलॉजी किस किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं, मतलब ये सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाना, उन्हें बताना कि इनके क्या फ़ायदे हैं। तो एज अ facilitator टीचर के क्या क्या रोल है, सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूट्रल facilitator की। न्यूट्रल जैसे वर्ड ही बता रहा है जो सबके पॉइंट ऑफ व्यू को ढंग से सुने, ऐसा नहीं है कि किसी एक के पॉइंट ऑफ व्यू को ही माने। डेविल्स एडवोकेट, अब डेविल्स वर्ड्स क्या बता रहा है कि टीचर क्या करेगा, जो बात बच्चे बोल रहे हैं उनका अपोज करेगा ताकि बच्चे अपनी बात को प्रूव करने के लिए अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखें। जैसे शैतान होता है ना, हमेशा मतलब अलग चलेगा, तो वही बात है, टीचर क्या करेगा उस वक्त अलग बात बोलेगा ताकि बच्चे अपनी बात सामने रखें। डिक्लेयर इंटरेस्ट कि अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएगा teacher. Ally support the view of minority, ऐसा नहीं है कि अगर कुछ बच्चे माइनॉरिटी में कुछ बोल रहे हैं तो उनकी बातों पे ध्यान ही नहीं देगा, ऐसा नहीं होता है facilitator. ऑफिशियल व्यू, अगर किसी डिसीजन पे वो पहुंचे हैं तो ऑफिस वगैरह में बताता है जाके। जैसे मान लीजिए कि बच्चे कुछ ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो वो जाके प्रिंसिपल ऑफिस या कहीं जाके इन्फॉर्म भी तो करना होता है। चैलेंजर, कि क्या करता है, हमेशा बच्चों को चैलेंज करता है उनके व्यूज़ के लिए, क्या क्वेश्चन पूछेगा उनसे, अगर आप ये चीज़ बोल रहे हो तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन है, मतलब कि वो पूछेंगे कि बच्चों में और जानने की इच्छा आए।
प्रोवोकेटर मतलब कि क्या है, प्रोवोक करेगा हमेशा बच्चों की ताकि वो और पार्टिसिपेट करे। इन ओवरऑल facilitator क्या करता है, वो हर वो एक्टिविटी करेगा जिससे बच्चों में क्या है कि कम्युनिकेशन हो, उनको सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड हो, इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके बाकी कम्युनिकेशन तक, ताकि बच्चे क्या है सीख सकें। फिर उसके बाद बात आती है टीचर एज ए negotiator. अब देखिए negotiator क्या होता है, मध्यस्थ, जो कि क्या है किसी बात को, किसी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करे। टीचर negotiator की तरह कैसे काम करता है, एक टीचर की जिम्मेदारी होती है कि वो एक अच्छा इन्वायरमेंट बना के रखे बच्चे ताकि खुश रहें। जब हम खुश रहते हैं तो हम जल्दी सीखते हैं, बल्कि जब हम दुखी रहते हैं तो हम ध्यान ही नहीं देते हैं पढ़ाई पे। तो एक टीचर का क्या है, बहुत ज़्यादा रोल है ताकि वो एक अच्छा इन्वायरमेंट बनाए क्लास में। तो उसके लिए क्या है, टीचर की नेगोशिएशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। क्योंकि पहले क्या होता था कि बच्चे क्या करते थे कि जो टीचर कहता था उसे एकदम आंखें बंद करके मान लेते थे। लेकिन अब क्या है कि बच्चे अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रखना चाहते हैं। तो अगर एक टीचर ऐसा है जो दूसरों का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं सुन रहा है, मतलब बिल्कुल ही ध्यान नहीं दे रहा, अपनी बात मान रहा है, तो फिर वो वहाँ पे चीज़ एक तालमेल नहीं बैठ पाता है, जिसकी वजह से क्या बच्चे सीख नहीं पाते हैं। तो टीचर को क्या होना चाहिए, टीचर को एज ए negotiator भी एक्ट करना चाहिए कभी कभी। जैसे हम बात करते हैं नेगोशिएशन विद स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के साथ कैसे नेगोशिएट कर सकते हैं कि टीचर को क्या चाहिए कि स्टूडेंट के इमोशनल अप्स एंड डाउन्स को समझे, एक क्लियर प्रोसीजर बता दे पहले। जैसे मान लीजिए कि अगर टीचर ने थोड़ा गलत प्रोसीजर बता दिया तो फिर आगे जाके उस बात पे कॉन्फ्लिक्ट होंगे, बच्चे कहेंगे कि आपने तो ये बताया था, तो ये क्या है कि प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है क्लास में। टीचर को हमेशा ऐसे स्टेटमेंट्स यूज़ करनी चाहिए कि हाँ मैं तुम्हारी प्रॉब्लम समझता हूँ या मैं कोशिश करूँगा तुम्हारी मदद करने की। तो इससे क्या है कि बच्चे के मन में टीचर के प्रति विश्वास पैदा होता है, तो वहाँ पे कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो पाता है कि बच्चे क्या है कि टीचर की बात मानते हैं, उन्हें लगता है कि हाँ टीचर हमारी साइड है। नेगोशिएशन बिटवीन स्टूडेंट्स, अब टीचर को क्या है कि स्टूडेंट्स के बीच भी एज अ मध्यस्थ काम करना पड़ता है। कैसे कि मान लीजिए कभी कभी क्या होता है बच्चों में लड़ाई हो जाती है, कुछ इश्यूज हो जाते हैं, तो टीचर का क्या जिम्मेदारी बनती है कि एक प्रॉपर इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाए। तो उसके लिए क्या करते हैं टीचर कि जिन बच्चों में लड़ाई होती है उन्हें क्या करते हैं, साइड में ले जाते हैं, उन्हें समझाते हैं, उनकी बात सुनते हैं। इस दौरान किसी भी पार्टी को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि उनकी बात क्या है सुनी नहीं जा रही है, दोनों पार्टीज की बात सुनते हैं और उसके बाद फिर वो क्या करते हैं कि एक ऐसे फैसले पे पहुंचने की कोशिश करते हैं जिससे दोनों पार्टी सहमत हो जाए। तो क्या है, जो बच्चों के बीच में लड़ाई होने वाली थी उसे टीचर ने क्या कर दिया, रोक दिया। तो नेगोशिएशन बिटवीन स्टूडेंट्स। अब हम बात करते हैं नेगोशिएशन बिटवीन पेरेंट्स। अब एक अच्छे टीचर के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो बच्चे की जो प्रोग्रेस है उसकी रिपोर्ट पेरेंट्स को दे, कि उसके लिए क्या टीचर के पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होने चाहिए। अगर मान लीजिए कि पेरेंट्स क्या कंप्लेन कर रहे हैं कि हाँ हमारा बच्चा यहाँ पे वीक है या कुछ, तो ऐसा नहीं है कि टीचर उन्हीं पे चिल्लाना शुरू कर दे। एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए ताकि टीचर उनकी बात भी समझ सके और अपनी बात भी उन्हें समझा सके। टीचर को क्या है कि पेरेंट्स से मिलते रहना चाहिए। अगर पेरेंट्स उनसे मिलना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि मैं नहीं मिल सकता, ये नहीं बोलना चाहिए। हमेशा खुद को अवेलेबल रखना चाहिए ताकि या और या फिर फ़ोन नंबर भी दे सकते हैं अपना, ताकि वो क्या है अपने बच्चे के बारे में उनसे जान सके। टीचर की ये जिम्मेदारी बन जाती है कि वो पेरेंट्स के मन में विश्वास बिठाएं कि आप उनके बच्चे के लिए मतलब कुछ ना कुछ कर रहे हैं, कि हमेशा उनकी मदद करने की कोशिश करें ताकि उन्हें एक अच्छा फ्यूचर मिल सके।
फिर हम बात करते हैं negotiation with other professionals. Other professionals के साथ कैसे नेगोशिएट कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कि अब कभी-कभी क्या होता है कि अब मल्टीपर्पज़ रूम तो एक ही होता है या कंप्यूटर लैब में भीड़ है, तो क्या टीचर आपस में नेगोशिएट कर लेते हैं कि चलिए इस वक्त क्लास आप ले लीजिए, अगली क्लास मैं ले लूँगा। तो ये सारी चीज़ें। स्टाफ मीटिंग्स में एक अच्छी कम्युनिकेशन होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। जब फील्ड ट्रिप्स वगैरह कर रहे हैं, शेड्यूल कर रहे हैं, तब भी एक अच्छी कम्युनिकेशन होनी चाहिए ताकि कोई लड़ाई झगड़ा टाइप्स ना हो, एक अच्छा इन्वायरमेंट मिल सके पूरे स्कूल को। जब एक स्कूल को अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा तो लर्निंग को अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, बच्चे को अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा तो अच्छा सीख पाएगा। फिर हम बात करते हैं teacher as a co learner. Teacher co learner के जैसे को learner कैसे, को learner मतलब जो हमारे साथ सीख रहा है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि रविंद्रनाथ टैगोर भी कहते हैं जब तक हम खुद सीख नहीं रहे हैं हम दूसरों को सिखा नहीं सकते। तो वही क्या है, को लर्निंग क्या है, नेवर एंडिंग प्रोसेस है। टीचर भी क्लास में बच्चों से कुछ ना कुछ सीखता है। इसमें क्या है, हम जब सब एक दूसरे से सीखते हैं तो इस चीज़ के लिए क्या है कि टीचर की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो सभी के पॉइंट ऑफ व्यू को इक्वल इंपॉर्टेंस दे। ऐसा नहीं है कि किसी एक की बात मान ले तो वो को लर्निंग नहीं कहलवाई कहलाएगी। वो क्या होगा कि एक के एम्पावरमेंट होगी कि एक ही बंदा बोले जा रहा है बाकी सुने। तो को लर्निंग मतलब जहाँ सबके पॉइंट्स ऑफ व्यू सुने जाएं और हर कोई क्या है अपनी बात रखे और दूसरों की बात समझे। और टीचर भी यहाँ पे क्या है कुछ ना कुछ सीख रहा है। जैसे मान लीजिए कि अगर टीचर ने क्लास में कोई एक्टिविटी करवाई तो कोई बच्चा क्या है उसे दूसरे तरीके से कराए तो वो टीचर को भी चीज़ सीखने को मिली कि हाँ ऐसे भी हो सकता है। एक तरीके से कि बच्चों के लिए पीसफुल और सस्टेनेबल एनवायरनमेंट बनाना कि सबकी बात सुनी जा रही है, उनके अंदर विश्वास है इस बात का। तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक खत्म हो जाता है। अब हम इसे कंक्लूड करेंगे किस तरह से कि भले ही टेक्नोलॉजी ने आज एजुकेशन फील्ड में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही हो, लेकिन वो कभी भी टीचर की जगह नहीं दे ले सकती, क्योंकि एक मशीन जो है कभी भी बच्चे की ज़रूरत नहीं समझ सकती, उसके माइंड को नहीं पढ़ सकती, उसके सिचुएशंस को नहीं जान सकती। तो टीचर का होना बहुत ज़रूरी है कि अगर हम सोचते हैं कि एजुकेशन टीचर के बिना, तो वो वैसी बात होगी कि एक अंधा बिना लाठी के चल रहा है। तो टीचर का रोल जो है एजुकेशन सिस्टम में एवर लास्टिंग और एवर ग्रीन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा qualities and role of teacher in changing scenario topic ख़त्म होता है। जल्दी मैं इसके बाकी पार्ट्स भी अपलोड करूँगी। So thank you, take care and stay connected for more videos.